देखिए, जहां तक Rahul Gandhi का सवाल है, मैं आपको बता दूं ये देश उनको सीरियसली लेता नहीं है। अगर वो ये बोल रहे हैं कि ये हिंसा प्रधानमंत्री Modi जी ने कराई है तो इनको अपने गिरेबान में झांक के देखना चाहिए। और फिर मैं ये बोल देती हूं कि 77 दिन तक बेटियों के दुराचार और व्यभिचार का जो वीडियो छुपा के रखा है वो Rahul Gandhi ने छुपा के रखा है, क्योंकि जब Rahul Gandhi वहां गए थे तब क्या उनको इन बेटियों से, बेटियों के बारे में पता नहीं चला था? तब क्या ये वीडियो के बारे में उनको जानकारी नहीं थी? तो क्या मैं ये बोल दूं कि Rahul Gandhi ने छुपा के रखा था और सदन सत्र ठीक शुरू होने के एक दिन पहले इन्होंने इसको वायरल किया था? देश के गृह मंत्री जी ने बोला कि मैं चर्चा करने के लिए तैयार हूं, तो ये कांग्रेस वाले जिनको बुद्धि नहीं है, पढ़ने लिखने से कोई लेना देना नहीं है, वो क्या बोलने लगे? उन्होंने बोला कि गृह मंत्री क्यों इस बारे में चर्चा करेंगे? अरे बुद्धिविहीनों, देश के गृह मंत्री हैं वो, और लॉ एंड ऑर्डर का मैटर है, गृह मंत्री जी ही करेंगे, गृह मंत्री जी ही करेंगे। अब अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आए, इस पर भी इनको मुंह की खानी पड़ेगी और इनको, इनकी बहुत बुरी हालत होने वाली है। एनीवेज, सौ, सौ बात की एक बात है कि ये जो खुद को डॉट वाला India यानी विभाजित खंडित India बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, इनका ठीक, इनका जो पूरा क-, काला चेहरा है 2024 में जनता सामने लेके आएगी और ये मुंह के बल गिरने वाले हैं, क्योंकि 2024 में आएंगे तो Modi जी ही और 400 पार करके आएंगे, ये सब अपने घर बैठने वाले हैं।
मैम, Manipur मामले को लेकर लगातार संसद में सवाल उठाने वाली राजनीतिक पार्टियों के सांसद जो हैं वो आज Manipur पहुंचे हैं और पहले ही संजय सिंह और इन तमाम सांसदों की तरफ से कहा गया है कि हम Manipur जा रहे हैं क्योंकि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi इस पर बयान नहीं दे रहे हैं और हम Manipur जाके वहां का जायजा लेंगे, हालातों का जायजा लेंगे। तो क्या कहेंगे इस पूरे मामले को लेकर, क्योंकि एक तरफ Manipur के मामले को लेकर सदन में कार्रवाई नहीं होने दी जा रही है, वहीं जनता और BJP की तरफ से सवाल ये भी उठ रहा है कि पश्चिम बंगाल, बिहार और राजस्थान जैसे मुद्दों पर ये विपक्षी पार्टियां क्यों आवाज नहीं उठा रही हैं?
बहुत ही शर्म की बात है श्रेयन, जिस तरीके की गंदी और घटिया राजनीति, दो बेटियों की नग्नता, उनके साथ हुए द्वा-, अ, वि-, व्यभिचार और दुराचार के ऊपर ये खुद को डॉट वाला India बुलाने वाली 26 पार्टीज कर रही हैं। इन लोगों को लिटरली शर्म आनी चाहिए और इनको ये सोचना चाहिए और तय करना चाहिए कि क्या ये महिला विरोधी हैं या ये महिलाओं के साथ खड़े हैं। मुझे तो कहीं पर एक महिला होने के नाते ये महिलाओं के साथ खड़े दिखाई नहीं दे रहे हैं। जो Manipur में हुआ, सबसे पहले मैं ये बता देना चाहती हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि उसका मैं भारी से भारी पुरजोर शब्दों में निंदा करती हूँ, और निंदा ही नहीं करती हूँ, डे वन से हम इसके खिलाफ खड़े हैं और लगातार ये बात बोली जा रही है कि जो वो दोषी हैं वो केवल दोषी नहीं है, वो कुख्यात अपराधी हैं, उनका बहुत खतरनाक माइंडसेट है, एक एक को सजा मिलनी चाहिए। वो भारतवर्ष की बेटियां हैं, सिर्फ Manipur की बेटियां नहीं हैं, उनको न्याय मिलना चाहिए। लेकिन न्याय दिलाने का ये तरीका होता है जो इन 26 झूठे दलों ने अपने ए-, ए-, अ-, अख्तियार करके रखा है। आज आप सुबह देखिए 21 सांसद गए हैं, इन तमाम 26 दलों में से 21 सांसद गए हैं। ऑब्वियसली उसमें TMC है, कांग्रेस है, आरजेडी है, सारे डीएमके हैं, सबके सब पहुंच गए। मैंने इनकी तस्वीर देखी जब ये जा रहे थे, इनके चेहरे पर मुझे दुख नहीं दिखाई दिया, इनके चेहरे पर मुझे चिंता वेदना नहीं दिखाई दी। ये खुश थे, ये मुस्कुरा रहे थे, ये हंस रहे थे, एज if ये Manipur घूमने जा रहे हैं, ये पिकनिक मनाने जा रहे हैं। और ये बोलते हैं कि हम जायजा लेने जा रहे हैं वहां पर। क्या जायजा लेंगे भाई आप वहां पर जाकर के? क्या आप वहां पर देखने जा, जाएंगे? क्या आप वहां के गृह मंत्री हैं? क्या आप राष्ट्र के गृह मंत्री हैं? क्या आप लॉ एंड ऑर्डर को वहां पर कंट्रोल करने के लिए जा रहे हैं? और इनको क्या ये पता नहीं है कि वहां पर हिंसा ऑलमोस्ट कंट्रोल हो गई है, स्थिति कंट्रोल में है? ये जा जा करके वहां पर स्थिति को खराब करने की कोशिश करते हैं। जैसे पिछली बार Rahul Gandhi गए थे, उन्होंने वहां पर तमाशा खड़ा कर दिया था। और उन दो बेटियों को अगर इनकी न्याय दिलाने की इतनी इच्छा है तो ये संसद क्यों नहीं चलने दे रहे, ये सत्र क्यों नहीं चलने दे रहे हैं? क्योंकि इनकी इनकी जो मंशाहत है, इनकी जो इच्छा है वो बेटियों को न्याय दिलाने की नहीं है श्रेयन। इनकी इच्छा है उन बेटियों के दुराचार व्यभिचार के ऊपर अपनी गंदी घटिया राजनीति करना। क्योंकि अगर संसद में चर्चा हो जाती 176 के तहत तो ये मुद्दा खत्म हो जाता, ये मुद्दा समाप्त हो जाता। इनकी राजनीति कैसे चलती, इनकी राजनीतिक रोटियां कैसे पकती? तो उन बेटियों से इनको कोई लेना देना नहीं है। बेटियों के साथ दुराचार हुआ, व्यभिचार हुआ, नग्नता के साथ उनकी परेड कराई दी गई, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। इनको एक मौका है, उस मौके को ये ले रहे हैं अपने हाथ में। सोचो ये स्थिति, ये माइंडसेट है इनका कि बेटियों के साथ दुराचार को मौका मान रहे हैं राजनीतिक और अपनी राजनीति चला रहे हैं। पहली बात। दूसरी जरूरी बात, ये आज वहां चले गए इक्कीस लोग, राजस्थान क्यों नहीं गए ये? राजस्थान जाने में तो इनको फ्लाइट लेने की भी जरूरत नहीं पड़ती, अपनी अपनी गाड़ियों से चले जाते। क्यों राजस्थान नहीं गए? उस राजस्थान के अंदर श्रीमती सोनिया गांधी ने अपने लोगों को क्यों नहीं भेजा, इन 26 दलों को क्यों नहीं भेजा, जहां पर एनसीआरबी के डेटा के हिसाब से सबसे ज्यादा बेटियों के ऊपर, माताओं के ऊपर, महिलाओं के ऊपर दुराचार और व्यभिचार होते हैं, वहां क्यों नहीं भेजा है? मैं इनसे यह पूछना चाहती हूं कि राजस्थान के उस करौली में चले जाते हैं जहां पर अभी कुछ दिन पहले 19 वर्ष की एक दलित बेटी को उसके घर से खदेड़ा कुछ लोगों ने, उसके बाद उसका गैंगरेप किया, उसके बाद उसको गोली, उसके बाद उसके ऊपर, उसके चेहरे पर, उसके शरीर पर डाला और उसके बाद उसको कुएं में फेंक दिया। वो दर्द नहीं दिखाई दिया? वो बेटी बेटी नहीं है? वो बलात्कार बलात्कार नहीं है? अब ये बलात्कार के अंदर भी अच्छा बलात्कार और बुरा बुरा, बुरा बलात्कार करेंगे, तेरा बलात्कार और मेरा बलात्कार करेंगे। बोलेंगे कि Manipur में क्योंकि हमारी सरकार नहीं चल रही हमारी पार्टी की, इसलिए वहां का बलात्कार बुरा है, लेकिन राजस्थान में क्योंकि सोनिया गांधी जी की सरकार चल रही है इसलिए वहां का बलात्कार अच्छा है। शर्म नहीं आती इन लोगों को? बिहार में क्यों नहीं गई ये बेगूसराय में, जहां पर एक लड़की को नग्न अवस्था में न, न, केवल पीटा ही नहीं गया, पीटा गया एक चीज, उसका वीडियो बनाया गया और उसके बाद कुछ पुरुषों ने उसको सोशल मीडिया पर डाल दिया। उसकी नग्नता नग्नता नहीं है, उसका शरीर शरीर नहीं है, उसका दर्द दर्द नहीं है, उसकी वेदना वेदना नहीं है, वो औरत या लड़की नहीं है। बेगूसराय क्यों नहीं गए ये? Nitish Kumar का इस्तीफा क्यों नहीं मांगा इन्होंने? लालू प्रसाद यादव वहां धरने पर क्यों नहीं बैठे? क्योंकि इनकी मंशाहत, कभी भी इस देश की माताओं और बहनों के, के लिए न्याय की नहीं रही है। इन्होंने हमेशा जो भी दुराचार व्याभिचार हुआ है उसको अपने लिए इस्तेमाल किया है। छत्तीसगढ़ में आप चले जाइए, क्या हालत हो रखी है, जहां जिस जगह आप पहुंच जाइए वहां पर इन्होंने गंदगी मचा करके रखी हुई है। सोच इनकी इतनी छोटी है कि इनको शर्म आना चाहिए। और एक चीज हिंदुस्तान, आप लोगों को ना इतिहास भी पता होना चाहिए इन घटिया लोगों का। ये कह रहे हैं कि जिस प्रकार की हिंसा इस बार हुई है Manipur में, आज से पहले कभी नहीं हुई। ये झूठ है, ये फैक्चुअली रॉन्ग स्टेटमेंट है जो congress party दे रही है, जो ये दल दे रहे हैं, क्योंकि इनको अपनी राजनीतिक रोटियां सेक, सेकनी है वहां पर। Manipur में आज भी जिस प्रकार की हिंसा हो रही है, मुझे उस, उससे भी परेशानी है, होनी ही नहीं चाहिए वहां पर। लेकिन 1993 में आप लोगों को याद दिलाती हूं, इससे भयंकर हुई थी 93 और 97 में। लेकिन 93 में ना हिंदुस्तान कांग्रेस की सरकार थी केंद्र में और राज्य के अंदर भी, और जो नरसंहार हुआ था वो आप और मैं सोच भी नहीं सकते। वहां का है वो आज भी सितंबर के उस दिन को जब उनके साथ नरसंहार हुआ था, आज भी काले दिवस के रूप में मनाते हैं और आज भी उसकी लड़ाई लड़ रहे हैं। क्या कांग्रेस उसके बारे में बात करेगी? क्या श्रीमती सोनिया गांधी उसके बारे में बात करेंगी? मल्लिकार्जुन खड़गे उसके बारे में बात करेंगे? Rahul Gandhi उसके बारे में बात करेंगे? प्रियंका गांधी वाड्रा उसके बारे में बात करेंगी? क्या तब समुदाय के साथ खड़े थे? कितना झूठ बोलेंगे, कितना बरगलाएंगे, कितनी बदतमीजियां करेंगे? ये बहुत चिंता और शर्म की बात है।
मैम, आज मैम ये तमाम राजनीतिक पार्टियां बैठी हुई हैं वहां पर और जितने भी एक्शन केंद्र सरकार की तरफ से लिए जा रहे हैं, एक तरफ प्रधानमंत्री का बयान सदन में मांगा जा रहा है तो वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि घटना तेईस तीन मई की है, एक्शन क्यों नहीं लिया गया, Modi जी सो रहे थे, Modi जी को 2024 के चुनाव दिखाई दे रहे हैं, Modi जी सिर्फ सत्ता के भोगी हैं, उन्हें जनता से कोई लेना देना नहीं है। बल्कि Rahul Gandhi ने तो ये भी आरोप लगा दिया कि Manipur में हिंसा प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कराई है और वो पूरे भारत के नहीं बल्कि गिने चुने लोगों के प्रधानमंत्री हैं।
देखिए, जहां तक Rahul Gandhi का सवाल है, मैं आपको बता दूं, ये देश उनको सीरियसली लेता नहीं है। अगर वो ये बोल रहे हैं कि ये हिंसा प्रधानमंत्री Modi जी ने कराई है, तो इनको अपने गिरेबान में झांक के देखना चाहिए। और फिर मैं ये बोल देती हूं कि 77 दिन तक बेटियों के दुराचार और व्यभिचार का जो वीडियो छुपा के रखा है वो Rahul Gandhi ने छुपा के रखा है, क्योंकि जब Rahul Gandhi वहां गए थे तब क्या उनको इन बेटियों से, बेटियों के बारे में पता नहीं चला था? तब क्या ये वीडियो के बारे में उनको जानकारी नहीं थी? तो क्या मैं ये बोल दूं कि Rahul Gandhi ने छुपा के रखा था और सदन सत्र ठीक शुरू होने के एक दिन पहले इन्होंने इसको वायरल किया था? मतलब बोलने को कोई कुछ भी बोल देगा तो चलेगा क्या? और जहां तक देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी का सवाल है, श्रेयन, उनके आगे खड़ा होना यानी सूरज को दीपक दिखाना। 24 का चुनाव देश के प्रधानमंत्री जी नहीं साध रहे हैं, ये 26 दल साध रहे हैं जिन्होंने आज अपने आप को India बुलाया है। पहले मैं इनके बारे में दो लाइन बोलती हूँ। ये congress party और ये जो विपक्षी दल है ना, ये उस सोच की और उस विचारधारा के हैं जो बोलते हैं India is Indira, Indira is India. इसलिए आज भी ये बोल रहे हैं कि हम India हैं, हम भारत हैं, हम हैं देश, देश हमसे ऊपर नहीं है, हम देश से ऊपर हैं, देश का दोहन हम करेंगे। ये तो इनकी मानसिकता और सोच है कि जब इनको मौका मिलता है मां भारती का दोहन अपने लिए करते हैं। पहली बात। दूसरी बात, देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जिस दिन मानसून सत्र शुरू हुआ था साफ शब्दों में बोला था कि जो बेटियों के साथ हुआ है वो गलत है, कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी, मैं, अ, अ, क्रोधित हूं, मैं पीड़ा में हूं और कहीं से भी ढूंढ के लाना, लाया जाए उनको सजा दी जाएगी। और बोला जा रहा है ना, पताल से भी ढूंढ के लाया जा रहा है, सजाएं मिलनी आरंभ हो गई हैं, उन गिरफ्तारियां हो रही हैं, प्रधानमंत्री जी ने बोला था। उसके बाद स-, सरकार ने यह बोला कि हाँ Manipur की बेटियां हैं, हम उनके ऊपर, अ, सदन के अंदर डिस्कशन वाद विवाद करना चाहते हैं, आइए बेटियों को न्याय दिलाइए और सदन में बैठ करके चर्चा कीजिए। सदन में न्याय मिलेगा बेटियों को कि सड़कों पर मिलेगा? कहां मिलेगा? सदन के अंदर मिलेगा ना। लेकिन इन्होंने एक दिन भी सदन नहीं चलने दिया, एक दिन ये सदन के अंदर नहीं बैठे, क्योंकि इनकी मंशात नहीं थी बेटियों को न्याय दिलाने की। देश के गृह मंत्री जी ने बोला कि मैं चर्चा करने के लिए तैयार हूं, तो ये कांग्रेस वाले जिनको बुद्धि नहीं है, पढ़ने लिखने से कोई लेना देना नहीं है, वो क्या बोलने लगे? उन्होंने बोला कि गृह मंत्री क्यों इस बारे में चर्चा करेंगे? अरे बुद्धिविहीनों, देश के गृह मंत्री हैं वो, और लॉ एंड ऑर्डर का मैटर है, गृह मंत्री जी ही करेंगे, गृह मंत्री जी ही करेंगे। अब अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आए, इस पर भी इनको मुंह की खानी पड़ेगी और इनको, इनकी बहुत बुरी हालत होने वाली है। एनीवेज, सौ, सौ बात की एक बात है कि ये जो खुद को डॉट वाला India यानी विभाजित खंडित India बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, इनका ठीक, इनका जो पूरा क-, काला चेहरा है 2024 में जनता सामने लेके आएगी और ये मुंह के बल गिरने वाले हैं, क्योंकि 2024 में आएंगे तो Modi जी ही और 400 पार करके आएंगे, ये सब अपने घर बैठने वाले हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम।